हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आ गई मैं बिग बॉस के एक और एपिसोड का रिव्यू करने के लिए, weekendkavaar का शनिवार का वार, है ना। आज मैं बहुत लेट हूँ तो प्लीज़ माइंड मत करिएगा क्योंकि हो गई लेट, कुछ काम था तो बिज़ी हो गई और लेट हो गई। चलिए बात करते हैं कि Shalin, Tina, Sumbul, है ना, आज जो कहानी थी इन तीनों के इर्द गिर्द घूम रही थी। सलमान सर ने जिस तरीके से स्टैन वाला मुद्दा बिल्कुल पीछे कर दिया, है ना, और कहानी कहाँ घूमने लगी, जो पूरी की पूरी कहानी थी वो Sumbul पे आके अटक गई कि Sumbul ऑब्सेस्ड है शालीन से। एक बात बताओ शालीन, ये बात तो सच है कि Sumbul, अ, शालीन के आगे पीछे घूमती है, Sumbul, अ, कुछ ज़्यादा ही हग करती है, जिस तरीके का रवैया उसका, अ, बाकी लोगों के साथ है, बाकी के, अ, साजिद हो गए, शिव, गौतम, बाकी औरों के साथ है, वैसा रवैया उसका शालीन के साथ नहीं है। शालीन के साथ थोड़ा सा डिफरेंट वो रहती है। और Sumbul ये भी कहती हुई नजर आती है कि शालीन मेरा फ्रेंड है तो मैं उसके लिए खड़ी रहती हूँ और मैं उसके साथ ऐसे रहती हूँ, मैं अपने फ्रेंड्स के साथ ऐसे रहती हूँ। एक बात बताओ, सब कुछ ठीक है, लेकिन Sumbul को इतना ज़्यादा, आज बहुत बुरा लगा है मुझे Sumbul के लिए, है ना। कल तक मैं भी कह रही थी कि Sumbul क्यों कर रही है ये सब कुछ, वो जो ड्रामा कर रही थी वो बहुत ओवर था। जब श-, शालीन को वो लेके जा रही थी तो वो बहुत ज़्यादा ओवर था, वो सभी को क्लियरली नज़र आ रहा था। लेकिन आज मुझे Sumbul के लिए बहुत बुरा लगा है कि Sumbul को बार बार ऑब्सेस्ड ऑब्सेस्ड क्यों कहा जा रहा था। शायद ये एक प्लान भी हो जिससे Sumbul को समझ में आ जाए कि Sumbul अब जो कर रहे वो इससे अलग करे, यानी कि अब वो शालीन से अलग हो जाए। लेकिन एक बात मैं यहाँ ये भी ऐड करना चाहूँगी कि Sumbul शालीन से अलग नहीं होएगी, Sumbul कोई भी गेम नहीं खेलेगी, क्योंकि वो अभी तक 50 दिनों में जब उस लड़की ने कोई गेम नहीं खेला है तो वो आगे भी जब तक रहेगी शो में कोई गेम नहीं खेलेगी, क्योंकि वो नहीं खेल पाएगी। वो कहते हैं ना, कुछ लोग होते हैं कि, अ, बिग बॉस के मटीरियल होते हैं, वो बिग बॉस के लायक होते हैं, उनको पता होता है कि बिग बॉस का गेम कैसे खेलना है कैसे नहीं खेलना है। तो Sumbul वैसी बिल्कुल भी नहीं है। Sumbul बिग बॉस का गेम खेलने, मतलब मुझे नहीं लगता कि वो खेल पाएगी, अभी तक तो नहीं खेला है, अब आगे पता नहीं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि वो खेल पाएगी। टीना, टीना को आप कह सकते हो कि टीना बिग बॉस के लिए ही बनी है। टीना ने जिस तरीके का गेम खेला है वो बिल्कुल बिग बॉस के लिए बनी है। जिस तरीके से आज सलमान सर हर बात में उससे कंफर्मेशन ले रहे थे, टीना आप बताओ मैं सही बोल रहा हूँ ना, टीना आप बताओ Sumbul ऑब्सेस्ड है ना, टीना आप बताओ आपने जो फैसला लिया स्टैंड, स्टैन को न भेजने का वो आपने सही लिया। मतलब सब जगह आप टीना को कंफर्मेशन, अ, टीना की कंफर्मेशन ले रहे थे, निमृत की कंफर्मेशन ले रहे थे।
तो आज टीना तो मतलब ऐसा लग रहा था कि भैया आज टीना का ही पूरा का पूरा शो है। शालीन की हम बात करें, शालीन, जिस शालीन को हम कल तक डिफेंड कर रहे थे, जिस शालीन को हम कल तक कह रहे थे कि भैया शालीन बिल्कुल सही था, शालीन की कोई गलती नहीं थी, स्टैन की गलती थी, वो शालीन आज क्या किया? वो आज जाके टीना को हक करके बैठा हुआ था सलमान सर के समझाने के बाद। वाह शालीन, आपका क्या गेम है। आपको अगर लगता है कि टीना खेल गई आपके साथ, आप कह रहे थे ना Tina you played very well, आपको अगर लगता है कि टीना आपके साथ खेल गई तो ये कौन सा लगना है कि एक बार सलमान सर के समझाने पे आपको समझ में आ गया? हाँ, आपको समझ में आ गया। हालांकि आपने काउंटर जवाब दिए हैं सलमान सर को, लेकिन वो काउंटर जवाब ऐसा नहीं था ना कि आपने बहुत जेन्युइन बात करी हो। हाँ, आपने ये ज़रूर बोला कि सलमान सर आप मेरे को ये बताइए कि कोई मुझे आके मार के चला जाए और मैं चुपचाप खड़ा होके देखता रहूँ, मैं कुछ ना कर सकूँ। तो ये आपने ठीक बोला और सलमान सर के पास उस बात का जवाब नहीं था, क्योंकि सलमान सर भी क्या बोलते हैं, तो उन्होंने गुस्से में आके बोल दिया कि तो क्या चाहता है तू, मैं ये बोल दूँ कि तू स्टैन को जाके मार दे? हाँ, तो वाकई में स्टैन को वो मार सकता था, शालीन स्टैन को मार सकता था, लेकिन शालीन ने सिर्फ अपने आप को बचाने के लिए, बचाने के लिए कहें या फिर शालीन ने स्टैन को नहीं आ, आ, नहीं मारा या फिर नहीं उसको धक्का दिया, वो चाहता तो पुश भी कर सकता था, कर सकता था स्टैन को, लेकिन उसने कुछ भी नहीं किया। तो यहाँ शालीन सही था, जो कि सलमान सर भी कह रहे थे कि यहाँ मैं मानता हूँ कि शालीन सही था तू, लेकिन Sumbul वाले मामले में शालीन को साफ साफ गलत साबित कर दिया है कि शालीन आपको नज़र नहीं आता है, आपको समझ में नहीं आता है। पूरा घर एक तरफ कह रहा है कि हाँ Sumbul को फ्रेंडशिप से कुछ ज़्यादा है, फ्रेंडशिप से कुछ ज़्यादा है, Sumbul छोड़ती नहीं है शालीन को, और शालीन आपको ही ये बात समझ में नहीं आ रही है। अच्छा एक बात बताओ, Sumbul हमेशा शालीन के साथ रहती है, उसको आप सभी ने कभी देखा है किसी और के साथ बैठे हुए, किसी और के साथ रहते हुए कभी देखा है? नहीं। अगर वो किसी के पास बैठती भी है तो ज़रूरत अगर पड़े शालीन को तो वो उसके पास आके खड़ी हो जाती है। और टीना, टीना हजारों बार ये कह चुकी है कि मैं शालीन, आ, मेरे मन में शालीन के लिए कोई फीलिंग नहीं है, मैं शालीन को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती हूँ, मेरा कोई एंगल नहीं है। अब्दू से उसने बैठ के क्लियरली उस दिन बोला, अब्दू मतलब पूरी टीम को बुला करके कि भैया हमारा कुछ नहीं है। और आज वही टीना हमें ये कहती हुई नजर आई कि हम दोनों का प्यार है, हम दोनों एक दूसरे को लाइक करते हैं और Sumbul तुम बार बार बीच में आ जाती हो। तो मतलब Sumbul को साइड करने का मतलब है और टीना और शालीन को एक साथ लाना था।
है ना? आज जो हुआ है उससे तो क्लियर यही दिख रहा है कि Sumbul को साइड करना था कि Sumbul तुम हट जाओ इन दोनों के बीच से, और ये शालीन और जो टीना है इन दोनों को साथ में लाने की कोशिश की गई है और वो हुआ है। उसमें बिग बॉस पूरी तरीके से कामयाब हो गए हैं और लास्ट में शालीन और टीना साथ में आ चुके हैं। और अब देखते हैं अब फिर ये क्या करते हैं, क्योंकि दो दिन बाद फिर ये लड़ेंगे, फिर टीना कहेंगी कि भैया मेरा कोई प्यार मोहब्बत नहीं है, फिर शालीन कहेंगे कि मुझे कोई मतलब नहीं है। तो ये लोग एक तो एक्सेप्ट नहीं करते हैं और एक्सेप्ट आज कर भी लिया तो दो दिन बाद ये फिर मुँह करने वाले हैं। तो ऐसा सब कुछ रहा है। सिर्फ स्टैन को बोला गया है कि स्टैन आप, आपकी गलती है कि अगर आप गाली देते हो तो आप गाली लेना सीखो, है ना। जब आप गाली देते हो तो आपको दोगुनी तीन गुनी गाली वापस आएगी, लेकिन आप वो नहीं ले पा रहे हो और आप मारने के लिए चले गए। अच्छा, स्टैन लेके कुछ गया था हाथ में मारने के लिए शालीन को, ये हम लोग को तो क्लियर दिखाया ही नहीं था विजुअल कि हम लोग को पता लगे, लेकिन स्टैन कुछ हाथ में लेके गया था शालीन को मारने के लिए, जो कि शालीन ने आज हमें करके भी दिखाया। जबकि सलमान सर नहीं चाहते थे कि वो सब कुछ हो, लेकिन शालीन ने उसके बावजूद भी वो करके दिखाया कि ऐसे आया था स्टैन मेरे को मारने के लिए। तो स्टैन को ये बोला गया कि भैया आप गलत थे और आपको चार हफ्तों के लिए नॉमिनेट कर दिया गया। शिव, शिव की जैसा कि हम पहले भी बोल चुके हैं कि शिव की कोई गलती नहीं थी, शिव सिर्फ अपने फ्रेंड को छुड़ाने गया था और उस जोश में आके उसने शालीन का गला पकड़ लिया था, चिक पकड़ लिया था। बाकी शिव का कोई इंटेंशन नहीं था अपने फ्रेंड को, शालीन को हर्ट करने का, है ना। और वो क्लियर दिखा है और आज शिव के ऊपर कोई बात भी नहीं हुई है। बस हाँ, सलमान सर ने सॉरी बाद में बुलवाया है। अच्छा, हमें स्टैन को ये कहते हुए दिखाया गया कि स्टैन ने बोला भाई ब्रो जो भी हुआ मैं सॉरी तो नहीं बोलने वाला हूँ, मैं सॉरी बिल्कुल भी नहीं बोलूँगा शालीन को। और वहीं हमें दूसरे क्लिप में ये दिखाया गया कि सलमान सर आते हैं और कहते हैं कि स्टैन गलती किसकी थी? तो सर मेरी थी। स्टैन तो सॉरी कौन बोलेगा? सर मैं बोलूँगा। किसको बोलेगा? शालीन को बोलूँगा। तो बोलता क्यों नहीं है? अपन लोग कैसे सॉरी बोलते हैं? तो अपन लोग जैसे सॉरी बोलते हैं वैसा स्टैन ने सॉरी बोला और स्टैन ने कहा कि भैया मेरे से गलती हो गई है, माफ़ कर दे मेरे को। और वहीं शिव को भी कहा गया कि शिव आप भी सॉरी बोल लो, है ना। तो शिव को बस इतना कहा गया कि भैया आप भी सॉरी बोल लो, शिव की कोई गलती नहीं थी और तो इसलिए शिव को ज़्यादा ड्रैग नहीं किया गया है। अच्छा, priyanka और अंकित की हम बात करते हैं। priyanka और अंकित को जिस तरीके से पहले ही सलमान खान आते के साथ ही उन्होंने कहा कि भैया इस मम-, इस मामले में जिसका कोई मतलब नहीं था वो लोग यहाँ से उठ के चले जाएं, और जो लोग ज़्यादा बोलने की कोशिश कर रहे थे।
प्रियंका और अंकित को ये बात समझ में आ गई कि ये हमारे बारे में ही बात कर रहे हैं और दोनों वो उठ के चले गए और जाके वहाँ डाइनिंग टेबल पे बैठ गए। हाँ लेकिन एक बात बताइए सलमान सर, ये बोलने का ही तो शो है ना। प्रियंका ज़्यादा बोलती है, ये हम मानते हैं। प्रियंका कभी कभी बहुत ज़्यादा इरिटेट भी करती है, ये भी हम मानते हैं। लेकिन बोलने का ही तो शो है ना। अगर प्रियंका भी कुछ नहीं बोलती तो आप लोग का मतलब मेन मोटो ये था कि ये जो मामला है ये रफा दफा हो जाए, ये मामला बढ़े ना। और प्रियंका ने इस मामले को थोड़ा सा ड्रैग किया है, क्योंकि बिग बॉस भी ये कहते हुए नजर आ रहे थे कि शालीन आप जाके बाहर उन लोगों से ये बात नहीं करेंगे जो लोग इसमें मिर्च मसाला डालने की कोशिश कर रहे हैं। और आज सलमान सर ने भी यही कहा। तो अगर आप लोग नहीं चाहते थे कि ये मामला बढ़े, आप लोग को स्टैन और शिव को बाहर नहीं करना था, तो आप नहीं करते और आपने नहीं किया। लेकिन प्रियंका को बिना मतलब का ये बता दिया कि आप बिना मतलब इस मुद्दे में घुस रही थी। प्रियंका घुसती है मुद्दों में, प्रियंका इरिटेट भी करती है, प्रियंका बहुत ज़्यादा बोलती है, मैं ये सब कुछ मानने को तैयार हूँ, लेकिन कम से कम वो बोलेगी तो उसको जो फील हो रहा था वो बोल रही थी, बस उसने यही किया था। तो प्रियंका और अंकित को साफ साफ कह दिया, अंकित का मजाक भी बनाया गया कि अंकित आप क्या बोल रहे थे, आप शो छोड़ के चले जाओगे, चले जाओ शो छोड़ के, और वो भी आप, आपका मजाक बन रहा है बाहर। मतलब सलमान सर ने उनको मतलब ऐसा भिगो के मारा है कि अंकित को ये समझ में आ जाए कि तुम्हारा मजाक बन रहा है और जो ये तुमने किया है ये दोबारा मत करना। अब देखते हैं कि अंकित तो पहले ही खुला हुआ नहीं था, अब और खुलता है या फिर और दब जाता है। प्रियंका की हम बात करें तो प्रियंका से जिस तरीके से सलमान सर ने बोला कि हमें तो बात प्रियंका पे करनी थी, लेकिन शालीन सारा मुद्दा अपनी तरफ लेके आ गया क्योंकि उसको इतनी प्रॉब्लम हो रही थी। एक तो वो बोलने नहीं देता, ऊपर से वो एक्टिंग इतनी ज़्यादा करता है कि मतलब क्या ही कहना। गौतम विग के लिए मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लगा है जिस तरीके से गौतम के आंसू निकल रहे थे आज, क्योंकि सौंदर्या है ना, जिस सौंदर्या के लिए सब कुछ हुआ, उसका लव फेक हो गया, उसकी फ्रेंडशिप फेक हो गई, उसका सब कुछ फेक हो गया गौतम का, वो सौंदर्य आज जाके बैठी हुई थी शालीन के पास और उसने शालीन को न जाने कौन सा आइडिया दिया जिस पे शालीन को सब कुछ समझ में आ गया। और शालीन ने बोला कि ये सौंदर्य तुमने ये पहले क्यों नहीं बताया, मुझे अभी तक ये बात क्यों नहीं समझ में आई, मुझे अब सब कुछ समझ में आ गया, अब मुझे सब कुछ क्लियर दिखने लग गया है। और जब वो हक कर रही थी सौंदर्या शालीन को, वो सब देख के गौतम बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया और बहुत ज़्यादा परेशान हो गया कि मतलब हमारी तो फाइट चलती है ना, और तुम जाके उसे हक कर रही हो, उससे बातें कर रही हो। और गौतम आके अब्दू के साथ बैठा हुआ था और उसने क्या बोला, उसने जो लाइन बोली वो शायद मुझे याद है। उसने बोला life is beautiful but people makes it shit, यही शायद बोला। हम्म तो वाकई में मतलब बहुत खूबसूरत रिश्ता है सौंदर्य और गौतम का, वो हमें दिखता है। लेकिन ये क्या है भैया, सौंदर्य तुम वहाँ गई और गौतम वाकई में बहुत डिस्टर्ब, बहुत परेशान दिख रहा है और गौतम को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि उसको कुछ समझने लायक छोड़ा ही नहीं गया है। उसको इतना ज़्यादा फेक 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 बता दिया गया है कि उसका क्या ही कहना है।
टीना कुछ भी करती है तो वो जस्टिफाई किया जाता है और उसके साथ सलमान सर आके ये कहते हैं कि टीना आप बताओ सुम्बुल गलत है कि नहीं है, टीना आप बताओ आपने जो फैसला लिया वो सही था कि नहीं था। लेकिन वहीं गौतम ने अगर कोई फैसला ले लिया, गौतम ने अगर फूड सभी का छीन के अपनी कैप्टनसी ले ली, तो गौतम को उस पर कितना ज़्यादा सुनने को मिलता है। हालांकि गलती थोड़ी बहुत गौतम की थी भी कि गौतम को अगर कैप्टनसी के लिए खड़ा होना था तो गौतम को अपनी एक बात पे खड़ा होना था, वो बार बार पलटता नहीं, तो गौतम बहुत अच्छा शाइन करता आज। लेकिन शायद इस बार का बिग बॉस गौतम के लिए नहीं है और गौतम विग घर से हमें ये भी पता लग रहा है कि गौतम आउट भी हो चुके हैं, तो कोई बात नहीं, गौतम बाहर अपनी लाइफ एंजॉय करेगा। लेकिन गौतम इंसान बहुत अच्छा है, ये मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि गौतम मुझे इंसान बहुत अच्छा लगा। बाकी कोई बात नहीं है। कई बारी होता है ना कि आप शो में अच्छा कर पाते हो, कई बारी होता है कि वो शो शायद आपके लिए नहीं होता है, तो ये सब कुछ हुआ है गौतम के साथ। तो चलिए यही सब कुछ रहा है। Sumbul की बहुत ज़्यादा इंसल्ट की गई है, Sumbul को बहुत ज़्यादा भिगो भिगो के मारा गया है। Sumbul को ये तक कहना पड़ा कि भैया मुझे घर भेज दो, मुझे नहीं रहना इस शो में। Sumbul अगर आपको इतना बुरा लग रहा है तो आप प्लीज़ सुधर जाओ, अब आप शालीन के पास मत जाना, है ना, मत जाना आप शालीन के पास, आपका गेम बहुत अच्छा हो जाएगा। तो अब देखते हैं Sumbul Sumbul क्या करती हैं। और Shalin Tina फिर से साथ में आ गए हैं, देखते हैं ये तो कितने दिनों तक साथ में रहते हैं। और अभी तो इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि ये दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, आगे फिर ये मना कर ही देंगे तो वो हमको पता ही है, क्योंकि ये दोनों ही गेम खेल रहे हैं, है ना। शालीन भी गेम खेल रहा है, टीना भी गेम खेल रही है, तो ये दोनों गेम बहुत अच्छा खेल रहे हैं। और हम बात करें अर्चना की, अर्चना का आज कोई मैटर ही नहीं हुआ, बस वो किचन वाले एरिया में जब उसने साजिद सर से बात की तो उसने कहा कि भैया साजिद सर आप बड़े घर से आते हो, आपको पता नहीं है घर कैसे चलता है। तो अर्चना ने ये सब बातें बोली, वहाँ पे साजिद खान बिना मतलब का चिल्लाने लगे कि अर्चना तो ये बोलना मत, मैंने यहाँ डांस किया वहाँ डांस किया, वो अपना पूरा बैकग्राउंड लेके आ जाते हैं। अब मुझे नहीं पता है साजिद खान ने मतलब बचपन में कैसे सर्वाइव किया है, क्या किया है, मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं है इस बारे में, तो मैं इसमें कुछ नहीं बोलना चाहूँगी। अर्चना जो इतने टाइम से मुद्दे बना रही थी बना रही थी, उसका सारा मुद्दा फ्लॉप हो गया, धरा का धरा रह गया। और कल तो मतलब आज मैं नेक्स्ट डे रिव्यू कर रही हूँ, आज सलमान सर ये भी कहते हुए नजर आ रहे हैं priyanka आप तो अर्चना 2.0 हो चुकी हो, तो यहाँ पे अर्चना की भी बेइज्जती हुई है, है ना, अर्चना की भी बेइज्जती हुई है। और शिव अच्छा कर रहा है, शिव आगे भी अच्छा कर रहे, अगर तो साजिद की थोड़ी सी छत्र छाया से दूर हटे तो शिव बहुत अच्छा कर लेगा। आज अब्दू के भी थोड़े बहुत क्लिप्स दिखाए गए, जिस तरीके से अब्दू कह रहा था कि भैया ब्रो शालीन तू जाए बाहर, तो वो भी ठीक था। अब्दू को नहीं पसंद है शालीन तो वो बाहर मुंह पे कह रहा है, चलो वो भी ठीक था। और उसके बाद स्टैन की गलती थी, स्टैन ने अपनी गलती मानी भी। अब देखते हैं कितने दिन तक स्टैन इस गलती को दोहराता नहीं है।
और अपनी जो भी सलमान सर ने उसको समझाया उससे सबक लेके रहता है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं किसकी, प्रियंका अंकित का मैटर आज उठाया जाएगा, उसमें हम देखेंगे कि सलमान सर क्या बोलते हैं प्रियंका और अंकित को। और सौंदर्य गौतम की बात कर ली हमने, बाकी यही लोग थे। और चलिए, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी आप मुझे बताना, और आप मुझे बताना टीना शालीन खेल गए सच में या नहीं खेल गए, ये मुझे आप कमेंट करके बताना। और अगर चैनल पे आए हो तो लाइक से सब्सक्राइब करके जाना। और मिलती हूँ मैं आप लोग को फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा, बाय।